इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए 34 प्रीमियम कोर्सिस फ्री ओफ फॉस्प लेकर आ गया हूँ यहाँ पे कुछ कोर्स आपको हिंदी में और कुछ कोर्स इंग्लिश के देखने के लिए मिल जाएंगे कोर्सिस को फ्री कैसे लेना है वो जानने के लिए वीडियो एंड तक देखना तभी आप इन कोर्सिस को फ्री में ले पाओगे और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे बड़ी गलती हो नहीं सकती है सब्सक्राइब करके बैल अकर ना जाएगा आल पर क्लिक जरूर कर लेना जिससे आपको आने वाली वीडियो टाइम पर मिल पाएंगी और तभी आप आने वाले कोर्सिस को भी प्री आफ कोस्ट ले पाओगे तो चलिए बीना देर के स्टार्ट कर रहे हमारा आज का वीडियो पहला कोर्स जेपी मॉर्गन कंपनी में अगर आप इंटर्वी के ले प्रिपेर कर रहे हैं साप लोग इस कोर्स को ट्राई कर सकते हैं एक घंटे का कोर्स रहेगा इस कोर्स के अंदर आपको फुल आफ्टरम एक्सेस के साथ प्री सेर्टिपिकेट भी मिल जाएगा कोर्स फ्री लेने की एक टेकनीक है वो क्या है आपको कोर्स का नंबर देखना है जो कि यहाँ पर टॉप पर आपको दिख भी रहोगा है नंबर वन description में जाना इस वीडियो के वहाँ पर आपको पहले number के सामने एक link मिलेगा bit.ly का blue color में आपको बस उस link पर click करना है link पर जैसे ही click करोगे आप लोग directly आ जाओगे इस page पे यहाँ पर आने के बाद coupon जो code है automatic apply हो जाएगा और course free दिख जाएगा पर यह सारी चीज़त तभी होंगी जब आप इन वीडियो को time पर देख रहे हैं time पर देखने का मतलब है जिस दिन वीडियो चैनल पर upload की जा रही है आपको उसी दिन वीडियो देख लेना है तभी आप इन courses को free में ले पाऊगे जब आप वीडियो देखोगे time पर तो coupon automatic apply हो जाएगा और course free दिख जाएगा फिर enroll log के बटन पर click कर देना इसके बाद आप लोग यहाँ पर login साइन अप कर सकते हो Google, Facebook, Apple या खुद की email ID की help से मेरा यहाँ पर already account है तो मैं फटापड से login करके आप लोगों को आगे का process बता देता हूँ login या sign up कर लोगे उसके बाद आ जाओगा चेक आउट पेज़ पे यह आपका JP Morgan वाला course total में 0 रुपे है enroll law पे click कर देना आप आप course के अंदर enroll हो जाओगे तो आप देख सकते हो आप course के अंदर enroll हो जाओगे start course का button पे click करोगे तो course के अंदर enter हो जाओगे right hand sign में सारा course content दिख जाएगा क्या-क्या topics course के अंदर होने वाले यहाँ से course की progress track कर सकते हो कितने lectures सा आपने cover कर लिए जैसी सारा course complete कर लोगे उसके बाद आप लोग Q&A section में आकर sorry overview section पाकर certificate ले सकते हो यह रहाँ आपका certificate का button जो कि तभी unlock होगा जब आप course को complete कर लेंगे तो पहले course complete कर लेना आपका button unlock हो जाएगा तो certificate आपको कुछ ऐसा देखने के लिए मिल जाएगा मैंने यहाँ पर आपको live course में enroll करने से लेकर certificate लेने तक का सारा process बता दिया है और वो इसलिए जबता है ताकि आप लोगों को कोई doubt ना हो कोई video fake बनाया गया यहाँ पर कोई scam हो रहा है पर यह चीज सारी real है अगर आप video time पर देखोगे तब ही आप इन course इसको free में ले पाऊगे और अगर आप video दो चार दस दिन बात देखोगे तो coupon code expired हो जाएगे जैसा आप देख भी पा रहे हो coupon code की time limit maximum time limit चार दिन की है तो आपको maximum to maximum चार दिन के अंदर वीडियो देख लेना है तब ही आप इन course इसको free में ले पाऊगे यह है आपका second course जो कि customer success management का रहने वाल है जो कि आपकी business growth में बहुत ज़दा help करेगा और अगर आपको कोई course ऐसा लग रहा है कि आपके friend का काम का हो सकता है तो please बेज जिजख हो के यह video share कर देना ताकि आपके बाकी friends भी यहां से आपका course free में ले सके और अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना या आपको दूसरा course लेना चाहते हो तो comment कर सकते हो या आप लोग connect हो सकते हो WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram पे link description में आपको मिल जाएंगे यह आपका second course था head course design thinking का रहने वाला है जो कि यह रा तो आप इसको जाकर end roll कर सकते हैं और अगर कभी आप से कोई course मिस हो जाए तो आप लोग ज़्यादा वरी मत करना क्योंकि course Udemy के जो हैं एक से दो आफ़े में repeat कर जाते हैं उसके लिए आपको चैनल को subscribe करना है और साथी साथ जो भी course छूट रहे आप लेना चाहते हैं जिसको course का पूरा नाम copy करके comment में डाल देना साथ में लिख दिना I miss और आप लोग उस दिन की rate डाल देना जिस भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो जैसी next time course आएगा मैं आपको अपनी comments का through search करके notify कर दूँगा next course hiring के regarding course मिल जाएगा जो भी लोग HR में काम करते हैं उनके लिए course आपके helpful रहने वाला है fifth course women and digital inflation का रहने के लिए मिल जाएगा आप लोगों के लिए यह आपको course बहुत ज़दा हिल्प करने वाला है next course असाना कर रहेगा जो कि Microsoft का टूल रहता है उसको आप यहां से सीख सकते हो next course Adobe Creative Cloud का course मिल जाएगा जिसके नदर आपको बहुत सारी चीज़े सिखाए जाएगी वो आप यहां से सीख पाएगे next course GitLab का course मिलेगा जो भी लोग software engineering की field में काम कर रहे है वो लोग इस course को ले सकते है next course Google Workspace का रहेगा G Suite जिसके नदर आपको Google Docs, Forms, Sites, Slides Jamboards, सारी चीज़े आपको यहां मिल जाएगी next course एक practice test मिल जाएगा IT Certifications के अंदर है Sab Certified Technologies का है तो भ्यान रहे practice test में आप enroll कर सकते हो पर यहां पर आपको certificate नहीं मिलेगा तो अगर आप किसी भी course में सिर्फ और सिर्फ certificates के लिए enroll कर रहे है तो आप लोग practice test को छोड़ सकते है क्योंकि अगर आप सारे के सारे courses में enroll करेंगे तो आपका Udemy account भी ban हो सकता है next course AWS certified developer associates का practice test मिल जाएगा जो कि आपको Amazon Web Services की तरफ से रहता है next again आपको AWS की तरफ से solution architect associates का practice test है next यहां पर Amazon sorry Python and Flask framework का आपको course मिल जाएगा complete next course NLP यानि Natural Language Processing का course मिलेगा जो कि आपको data science में help करता है 14th नमर पर course रहने वाला है course का नमरों पर दिख रहा होगा description में link है तो जाकर enroll कर सकते हो next course YouTube marketing का course मिल जाएगा जिसे आप अपने YouTube channel को promote कर पाऊगे next course web designing आपको मिल जाएगा तो अगर आप अच्छी सी अच्छी animated website बनाना चाहते हो तो यहापर बना सकते हो वह बीना किसी coding के ही next course AI content generate कैसे करना है वो सिख सकते हो 18th course interviewing skills का मिल जाएगा interview को कैसे crack करना है उसके regarding tips and tricks आपको मिल जाएगी 18th नमर वाले course में 19th course यहाँ पर practice test कर रहेगा professional scrum masters का 20th नमर पर Microsoft की तरफ से Azure administrator का practice test है next course again Microsoft की तरफ से Azure fundamentals का practice test रहेगा 21 नमर पर 22 नमर पर professional scrum product owner PSPO का practice test मिल जाएगा दो practice test का सट है 8080 questions का मिल जाएगा next course 23 नमर पर है project management का आपको course मिल जाएगा next course PMI ACP का practice test मिल जाएगा 25 नमर पर WordPress की तरफ से अगर आप web development सीखना चाहते हो तो this course को ले सकते हो जिसने आप बिना coding के ही बड़ी अच्छी website तयार कर पाऊगे next course digital marketing का मिल जाएगा आप लोगों के लिए next course app development आप सीखना चाहते हो तो आप यो आप कर सकते हो वो भी AI की help से next course content marketing का मिलेगा जो की quiz रहने वाला है यहाँ पर next course Google AdWords की तरफ से practices मिल जाएगा 30 नमर पर आप digital voice cloning कर सकते हो AI की help से वो भी next course persuasion का रहने वाला 31 नमर पर अब तक के जो भी course थे सारे के सारे English language में थे पर आप कुछ course आपको 3 course हिंदी मिलेंगे इसमें की पहला course WordPress का रहने वाला है जिससे आप e-commerce website बना पाऊगे next course 33 नमर पर रहेगा GST के ओपर सीखना चाते हो वो सीख सकते हो आप लोग यहाँ पर next और जो आज का आखरी course है SEO सीख सकते हो आप लोग यहाँ पर content writing के लिए वो भी हिंदी में कोर्स है तो आप बड़े अराम से course मज़ी पाऊगे और कर भी पाऊगे और अगर आप आगे भी के ऐसे ही courses को free लेना चाते हो तो technical pro plus को subscribe करके bell icon press कर लो जिससे आने वाली videos time पर मिले और आप लोग जादा से जादा courses को free में ले पाऊ और मैं मिलता आपको next video में तब तक के लिए सभी लोगों को tata bye bye and take care